सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर एक सेटअप के ऊपर, जो कि ये सेटअप होने वाला है थोड़ा सा हेवी और कॉस्टली सेटअप होने वाला है। और ये सेटअप जो है ब्रांडेड आइटम्स होने वाले हैं, जो कि क्वालिटी में भरपूर रहेगा। प्लस यहाँ पर स्पीकर्स और यहाँ पर amplifiers, original speakers, original amplifiers का Price Details बताया जाएगा। तो यहाँ पर जो है आप देख ही सकते हो चार स्कूप कैबिनेट आपको देखने को मिल रहा है, प्लस यहाँ पर चार टॉप हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर दो एम्पलीफायर है Nx audio का, जो कि एक एम्पलीफायर है MT1801 और एक एम्पलीफायर है MT1201। और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि इसके लिए जनरेटर कितना kVA का हमें लेना पड़ेगा, वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। और बात करेंगे यहाँ पर सभी का Price Details. सो यहाँ पर एक कमेंट आया है भाई का, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर चार स्कूप जो कि 1500 वाट में P audio के स्पीकर के साथ, और एम्पलीफायर यहाँ पर भाई का सजेशन ये है कि MT1601, लेकिन मैं यहाँ पर रिकमेंड करना चाहूँगा MT1801, जो कि काफ़ी हेवी पावरफुल आपको बेस मिल सके। और यहाँ पर चार टॉप लिखे हैं जो कि 1100 वाट का, प्लस उसके लिए एम्पलीफायर MT1201। तो यहाँ पर MT1201 ही एम्पलीफायर हमने चार टॉप के लिए यूज़ किया है। तो चलिए फिर Price Details के ऊपर हम चलते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं यहाँ पर फर्स्ट में बेस के ऊपर। तो बेस जो है वो P audio का GST 1500, जो कि आपको पता होगा 18 इंच का 5 इंच का वॉइस कॉइल में आने वाला काफ़ी पावरफुल स्पीकर, जो कि अभी तक का पावरफुल स्पीकर है 1500 वाट में, और कंपनी इसे 1500 वाट AS power बोलती है। तो P audio का GST 1500 चार स्पीकर का प्राइस ये हम बात करेंगे। तो P audio का प्राइस आपको पता ही होगा, ओरिजिनल पीस का प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, और फर्स्ट कॉपी या फिर सेकेंड कॉपी ऐसा लेंगे तो बहुत ज़्यादा प्राइस डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा मार्केट में। तो यहाँ पर जो भी Price Details बताया जाएगा वो ओरिजिनल प्राइस बताया जाएगा, मतलब ओरिजिनल स्पीकर का प्राइस बताया जाएगा। तो इसलिए बहुत सारे लोग को जो है प्राइस बहुत ज़्यादा लग सकता है, क्योंकि प्राइस यहाँ पर ओरिजिनल P audio speaker का बहुत ज़्यादा है। तो P audio GST 1504 speaker का प्राइस आप जोड़ेंगे तो लगभग एक स्पीकर आपको तेईस हज़ार, साढ़े तेईस हज़ार, चौबीस हज़ार एक स्पीकर आपको मिलने वाला है। मतलब आपको बाईस हज़ार से ऊपर में ही आपको मिलेगा स्पीकर। तो यहाँ पर एक ये स्पीकर आप चार लेंगे तो लगभग अप्रोक्सीमेटली मैंने ऐड किया है चौरानवे हज़ार, क्योंकि स्पीकर ओरिजिनल आप लेंगे P audio का तो आपको GST bill के साथ मिलने वाला है। ओरिजिनल स्पीकर आप लेंगे तो आप GST bill ज़रूर लें, तो आपको प्राइस जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा ही पड़ जाता है। तो यहाँ पर स्पीकर चौरानवे हज़ार का हो जाता है और Mini scoop cabinet. तो मिनी स्कूप कैबिनेट इस वाले स्पीकर के लिए सबसे बेस्ट आपको होने वाला है। डीजे के लिए बहुत ही ताबड़तोड़ होने वाला है, क्योंकि अगर आप इसको मिनी स्कूप में डाल देंगे तो इसका रिस्पॉन्स ही कुछ अलग ही आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये तीन फीट का मिनी स्कूप में आप इसको डाल सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको देखने को मिल जाएगा। और स्कूप कैबिनेट के प्राइस के ऊपर हम बात करें तो स्कूप कैबिनेट जो है आप कैसा लेते हैं उसके क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कैबिनेट में, लेकिन जो है उसका प्राइस अप्रॉक्सीमेटली आपको अट्ठारह हज़ार रुपया में पेयर मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर छत्तीस हज़ार रुपये का आपको जो है कैबिनेट लगने वाला है, चार पीस कैबिनेट। टोटल प्राइस अगर हम कैलकुलेशन करते हैं तो हमारा चार बेस का जो प्राइस आता है वो लगभग एक लाख तीस हज़ार रुपये प्राइस आने वाला है। कैबिनेट अगर हैवी यूज़ करते हैं तो प्राइस थोड़ा सा हैवी मतलब ज़्यादा जा सकता है। और यहाँ पर हम बात करते हैं टॉप के ऊपर, तो टॉप जो है मैं आपको एक टॉप का प्राइस बता देता हूँ कि क्या क्या इसमें सामान लगने वाला है और इसका प्राइस कितना तक जाता है। तो पहले तो आपको टॉप के लिए एक कैबिनेट लेना पड़ेगा, इम्प्टी कैबिनेट। तो इम्प्टी कैबिनेट आप लेंगे तो आपको लगभग अच्छा क्वालिटी का लेंगे तो आप सात हज़ार पाँच सौ रुपये का आपको एक कैबिनेट मिल जाएगा। वैसे आपको यहाँ पर साढ़े छः हज़ार रुपये में भी मिल जाएगा मार्केट में, लेकिन वो आपके एरिया के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका प्राइस कितना चलता है उधर। और ये मैं जो बता रहा हूँ प्राइस वो एलेंकी लगा हुआ बता रहा हूँ, प्लस पेंट वाला बता रहा हूँ, plus J B L S R X सात सौ पच्चीस मॉडल का प्राइस बता रहा हूँ। अगर आप कैबिनेट अलग लगाते हैं तो उसका प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ रुपये का आपका टॉप कैबिनेट हो जाता है। और यहाँ पर दो स्पीकर आप लेते हैं P audio का, क्योंकि यहाँ पर कमेंट अगर P audio का स्पीकर का आया है तो हमने यहाँ पर P audio का स्पीकर ही यूज़ किया है, जो कि इसका मॉडल नंबर होने वाला है पंद्रह बी एम पाँच सौ बी, जो कि पाँच सौ वाट ए एस पावर में ये स्पीकर कंपनी बोलती है। तो स्पीकर का प्राइस अगर आप सुनेंगे तो आप बोलेंगे कि दूसरा स्पीकर हम डाल लेंगे, लेकिन अगर आप जो P audio यूज़ करते हैं उनको पता होगा कि P audio का क्वालिटी क्या आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन ओरिजिनल पीस का अगर आप यही कॉपी पीस लेंगे तो आपको इससे आधे दाम में मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर के पंद्रह बी एम पाँच सौ बी जो स्पीकर है वो आपको ओरिजिनल स्पीकर दस हज़ार पाँच सौ रुपये में एक स्पीकर आपको मिल जाएगा मार्केट में। प्राइस पाँच सौ हज़ार रुपये के आसपास अप डाउन हो सकता है। और यहाँ पर दो स्पीकर का प्राइस हो जाता है इक्कीस हज़ार रुपये। और यही चीज़ अगर आप कॉपी स्पीकर लेते हो तो आपको ये वाला स्पीकर लगभग पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार में ये वाला स्पीकर मिल जाएगा। कॉपी स्पीकर का प्राइस मैं बता दे रहा हूँ। कॉपी स्पीकर का प्राइस बताने का रीज़न ये है क्योंकि बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हमारे यहाँ पर बत्तीस हज़ार में या फिर पैंतीस हज़ार में दो टॉप मिल जाता है, लेकिन भाई ऐसा नहीं है, कोई नहीं दे पाएगा, ओरिजिनल पीस डालकर कोई नहीं दे पाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया दो पीस स्पीकर का इक्कीस हज़ार रुपये। और एच एफ एच एफ इसमें ओरिजिनल वाला कौन सा आपको डालना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो एच एफ P Audio का डालना है जो कि डी सात सौ पचास, मतलब कि जो आपका बी एम मॉडल में आता है डी सात सौ पचास मार्क टू, तो जो आपका बी एम डी सात सौ पचास मार्क टू जो बड़ा मैग्नेट में आता है, बड़ा मैग्नेट में आता है आपको, और उसका जो कॉइल का टर्मिनल होता है वो एक ही जगह होता है, तो वो वाला आपको यूज़ करना है। उसमें सौ वाट लिखा होता है, ऊपर ब्लैक आपको देखने को मिल जाता है, मतलब ब्लैक कलर में होता है वो उसका मैग्नेट ऊपर में, और छोटा सा बीच में स्पेसिफिकेशन उसका डिटेल्स लिखा होता है। उसका ड्राइवर यूनिट का प्राइस अगर हम बात करें तो अप्रोक्सीमेटली लगभग अंठावन सौ से लेकर के छः हज़ार रुपये में आपको वो मिल जाता है। और एच एफ नेटवर्क के बारे में बात करें तो नेटवर्क प्लेट आपको लेना है डायना एकॉस्टिक का सात सौ पचास मॉडल, डी सात सौ पचास मॉडल लेना है और प्लस फ्लेयर लेना है। तो आपको तो डायना एकॉस्टिक का नेटवर्क प्लेट लगभग बारह सौ के आसपास में मिल जाना चाहिए, प्लस फ्लेयर आपको चार सौ रुपये के आसपास में मिल जाना चाहिए। तो सोलह सौ रुपये के आसपास यहाँ पर प्राइस लगने वाला है दोनों का। कुल मिलाकर अगर हम प्राइस कैलकुलेशन करते हैं तो सात हज़ार पाँच सौ कैबिनेट, इक्कीस हज़ार रुपये का दो स्पीकर, छः हज़ार रुपये का ड्राइवर यूनिट एच एफ का और सोलह सौ का नेटवर्क प्लेट प्लस फ्लेयर। कुल मिलाकर के प्राइस यहाँ पर निकलता है छत्तीस हज़ार एक सौ रुपये। मतलब कि यहाँ पर कुल मिलाकर अगर हम अप्रोक्सीमेटली अगर ले करके चले मोटा मोटी तो लगभग छत्तीस हज़ार रुपये भी अगर हम जोड़ते हैं तो छत्तीस हज़ार रुपये में एक टॉप आपका कंप्लीट बन जाता है, वो भी ओरिजिनल स्पीकर डाल के। और अगर कॉपी स्पीकर डलवाते हैं तो यही टॉप आपको लगभग तकरीबन बाईस हज़ार रुपये के आसपास में बन जाता है। और यहाँ पर जो है आपका जो टॉप है वो एक लाख चौवालीस हज़ार में चार टॉप कंप्लीट बन जाता है ओरिजिनल स्पीकर डाल करके। मैं ओरिजिनल स्पीकर इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो है स्किप करके वीडियो देखते हैं और प्राइस जब सुनते हैं तो उनका हवा हवा हो जाता है, क्योंकि वैसा स्पीकर कभी ओरिजिनल का प्राइस वो देखे ही नहीं है मार्केट में। जाते हैं लोकल मार्केट में और लोकल स्पीकर लेते हैं जो कि चार हज़ार पैंतीस सौ में मिल जाता है। और यहाँ पर जो है आपका प्राइस हो जाता है जो कि मैंने आपको बताया टॉप का बेस का। अब हम बात करते हैं एम्पलीफायर के ऊपर। तो एम्पलीफायर भी ओरिजिनल पीस बताने वाला हूँ, ओरिजिनल प्राइस बताने वाला हूँ आपका, और ओरिजिनल एम्पलीफायर का जो प्राइस होता है वो हम बात करने वाले हैं। तो भाई का कमेंट ये था कि एम टी सोलह जीरो एक, तो यहाँ पर मैंने एम टी अट्ठारह जीरो एक यूज़ किया है क्योंकि आपको अच्छा प्रेशर मिल सके, क्योंकि स्पीकर भी काफ़ी हेवी है। और हालांकि एम्पलीफायर भी यहाँ पर Nx audio के काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर Nx audio का एम टी अट्ठारह जीरो एक यूज़ किया है जो कि आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। अगर आप यहाँ पर सोलह जीरो एक लेना चाहते हैं तो वो भी आप बिंदास ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
तो यहाँ पर एम टी अठारह जीरो एक एम्पलीफायर का जो प्राइस रहेगा वो सत्तर हज़ार से ऊपर के प्राइस में मिलेगा आपको, क्योंकि प्राइस इसका दिन पर दिन बढ़ रहा है। Nx audio का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, मतलब सभी एम्पलीफायर का प्राइस बढ़ रहा है। तो इस वाले एम्पलीफायर का जो प्राइस रहेगा वो लगभग तिहत्तर हज़ार रुपये के आसपास में ये एम्पलीफायर आपको ओरिजिनल मिल जाएगा। इसका पिछले रिसेंटली प्राइस अगर मैं बताऊं तो ये एम्पलीफायर आपको लगभग अड़सठ हज़ार के आसपास में मिल रहा था। उसके बाद इसका प्राइस हो गया सत्तर हज़ार और उसके बाद अभी बहत्तर के आसपास चल रहा होगा मार्केट में। प्राइस आप नीचे कमेंट बताइएगा अगर आपके पास ये होगा, अगर आप रिसेंटली में आप परचेस किए होंगे तो। और एम टी सोलह जीरो एक का मैं प्राइस बता देता हूँ। एम टी सोलह जीरो एक का जो प्राइस अभी चल रहा है रिसेंटली प्राइस, वो लगभग अड़सठ या फिर उनहत्तर हज़ार उसका प्राइस अभी चल रहा है। आप सोलह जीरो एक भी ले सकते हैं। और यहाँ पर टॉप के लिए एम्पलीफायर जो रहेगा वो Nx audio का एम टी बारह जीरो एक, जो कि उसका प्राइस भी आसमान छू रहा है, मतलब लगभग वो भी एम्पलीफायर आपको लगभग उनसठ साठ हज़ार रुपये के आसपास में मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने उनसठ हज़ार रुपये ऐड किया है। प्राइस यहाँ पर हो सकता है गाइस कि दो हज़ार तीन हज़ार रुपये अप डाउन हो सकता है, क्योंकि सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं। प्लस दुकान में आप जाएंगे तो उनके पास अगर पुराना स्टॉक होता है तो वो पुराने रेट में भी दे देते हैं, ऐसा कुछ यहाँ पर दुकान में भी हो जाता है। अगर नया माल आया होगा तो आपको नए प्राइस में मिलेगा, ऐसा कुछ रहता है दुकान का फंडा। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर दो एम्पलीफायर का प्राइस मैंने आपको सभी का प्राइस बता दिया है अलग अलग। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के आपका जो चार स्कूप बेस है वो एक लाख तीस हज़ार रुपया में बन जाता है। आप ऐड करिएगा, कैलकुलेटर करिएगा। और यहाँ पर आपका चार टॉप बन जाता है एक लाख चौवालीस हज़ार में, और बेस के लिए एम्पलीफायर तिहत्तर हज़ार, टॉप के लिए एम्पलीफायर उनसठ हज़ार। टोटल प्राइस निकलता है चार लाख छः हज़ार रुपये, जिसमें कि यहाँ पर आपको मिक्सर लेना है, प्लस केबल लेना है, प्लस डीजे बेल्ट लेना है, इसमें आपको जनरेटर लेना है। तो यहाँ पर सभी में प्राइस आपको लगने वाले हैं। प्लस यहाँ पर बार लाइट वगैरह जो भी आपको लेना होगा वो आपका अलग से एक्स्ट्रा खर्चा लगेगा। तो कुल मिलाकर के चार लाख छः हज़ार रुपया मैंने यहाँ पर मोटा मोटी जो प्राइस बताया है वो दो एम्पलीफायर, चार टॉप, चार बेस का प्राइस बताया है। यहाँ पर इसमें आप मिक्सर, अगर आप छोटा मिक्सर लेना चाहते हो तो वो चार हज़ार का मिक्सर ले सकते हो, जिसमें कि चार लाख दस हज़ार रुपये में आपका ये सेटअप कंप्लीट हो जाएगा। प्लस इसमें लगभग पाँच हज़ार रुपये का केबल लग जाएगा। मतलब कुल मिलाकर के चार लाख पंद्रह हज़ार रुपया में और प्लस लगभग पाँच बेल्ट आप ले लोगे तो यहाँ पर कुल मिलाकर के चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास आप पकड़ के चलिए। और क्योंकि यहाँ पर छः सात बेल्ट आपको लेना पड़ेगा तभी आपका काफ़ी वेस्ट रहेगा। छः सात बेल्ट अगर आप लगाते हो तो जो है इधर उधर बांधने में दिक्कत नहीं होता है। तो कुल मिलाकर के चार लाख पच्चीस हज़ार का ये सेटअप होने वाला है जनरेटर छोड़ करके। अब हम बात करते हैं इसमें जनरेटर हम कितना केवी का यूज़ करेंगे, क्योंकि कमेंट आने वाला ही है, गारंटी है हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पर जनरेटर हम इसमें यूज़ करेंगे पंद्रह के वी ए का। तो यहाँ पर आप इसके लिए पंद्रह के वी ए का जनरेटर यूज़ कर सकते हैं। डबल सिलेंडर में आप जनरेटर यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास बजट अच्छा है तो आप महिंद्रा का तीन सिलेंडर में पंद्रह के वी ए का आप जो है जनरेटर ले सकते हैं। बत्तीस पचपन, बत्तीस जीरो पाँच ऐसा कुछ आता है, जो भी मॉडल होगा अभी याद नहीं आ रहा मेरे को, चैनल में वीडियो है वो आप जा कर के देख लीजिएगा। तो पंद्रह के वी ए का महिंद्रा का ओपन डीजी सेट ले सकते हैं अगर आपके पास बजट अच्छा है तो। कुल मिलाकर के पंद्रह के वी ए का जनरेटर अगर आप न्यू भी लेते हैं तो आपको ओपन डीजी सेट जितना मिल जाएगा आपको रिकंडीशन उतना ही सेम प्राइस में मिल जाता है। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बाद बाकी जो भी है प्राइस वो मैंने आपको original speaker, original amplifiers, genuine price बताया है। प्राइस जो है वो पाँच दस हज़ार रुपया, पंद्रह हज़ार रुपया अप डाउन हो सकता है, क्योंकि मटेरियल आप कैसा यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।